अब जैसे हमारा एक क्वेश्चन है, which of the following statement regarding quadratic form in three variable. हमारी थ्री वेरिएबल की एक क्वाड्रेटिक फॉर्म है, उसके लिए ट्रू होगा, कौन से सेंटेंस ट्रू होंगे जिनकी रैंक थ्री है, मतलब थ्री वेरिएबल का मतलब रैंक थ्री है। Any two quadratic form of rank three are isomorphic over R, मतलब हमें रैंक थ्री दे रखी है किसी दो क्वाड्रेटिक फॉर्म की, क्या वो आइसोमॉर्फिक ओवर आर होगी? हमने अभी लास्ट ही एक क्वेश्चन वो करा है, कभी भी कभी हमें इक्विवेलेंट या आइसोमॉर्फिक ओवर आर पूछा जाए तो हमारी एक तो उसकी दोनों की रैंक इक्वल होनी चाहिए, रैंक ऑफ पी जैसे इक्वल टू होनी चाहिए रैंक ऑफ क्यू, पी और क्यू दो क्वाड्रेटिक फॉर्म है, ठीक, और इसका signature, signature of P equal to signature of Q, तो ये दोनों होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे खाली क्या गिवन है, रैंक, कि रैंक थ्री है दोनों की तो वो आइसोमॉर्फिक होगी, तो ये नहीं होगी, इसका सिग्नेचर भी सेम होना चाहिए। सेकंड क्या है, B two quadratic form of rank three are isomorphic over C, यानी कि दो क्वाड्रेटिक फॉर्म है पी और क्यू, उनकी रैंक सेम है, इक्वल टू थ्री है, तो वो आइसोमॉर्फिक होंगे, बिल्कुल होगी। ओवर सी की यदि हम बात करें तो खाली हम क्या चेक करते हैं, रैंक। यदि ओवर आर की बात करें तो हमें रैंक के साथ साथ इसका सिग्नेचर भी चेक करना होता है। अब सिग्नेचर क्या होता है, हालांकि मैंने लास्ट वीडियो में बताया है, number of positive eigen value में से number of negative eigen value यदि हम माइनस कर दें तो हमारा सिग्नेचर होता है। जैसे हम एक मान लें एक की eigen value one one minus one आई है, तो इसका सिग्नेचर क्या आएगा, number of positive eigen value two और number of negative eigen value से माइनस कर दें, यहाँ पे एक है तो वन आ जाएगा इसका सिग्नेचर। तो ऐसे सिग्नेचर निकालते हैं। यदि इन दोनों का सिग्नेचर सेम आता है तो वो ओवर आर सिग्नेचर और रैंक दोनों सेम आती है तो ओवर आर वो इक्विवेलेंस या आइसोमॉर्फिक होंगे, और सी के लिए खाली रैंक ही चेक करते हैं। अब हम थर्ड ऑप्शन पर जाते हैं, सेकंड हमारा सही हो गया। Third option, there are exactly three non zero quadratic form of rank. हमारी एग्जैक्टली तीन नॉन जीरो क्वाड्रेटिक फॉर्म है और रैंक तीन और उससे कम की, अप टू आइसोमॉर्फिक। मैंने लास्ट क्वेश्चन में बताया था, यहाँ पर हमें ये गिवन नहीं है कि ये ओवर आर है या ओवर सी है। जब भी कभी हमें गिवन ना हो थर्ड ऑप्शन में, जैसे ओवर आर सी ना गिवन हो, तो हम क्या लेके चलते हैं, ये ओवर सी है। ओवर सी में हम क्या चेक करते हैं, खाली रैंक। यदि दोनों की रैंक इक्वल है, यहाँ पर रैंक क्या है तीन या उससे कम, यानी कि दोनों की या तो तीन है या उससे कम है, तो रैंक इक्वल है, तो ये वाला भी सही हो जाएगा। अब there are exactly three non zero quadratic form of rank two, हमारी three exactly three quadratic form हो रैंक टू की, ठीक, तो उनका isomorphic over R and C. यदि हमारी टू रैंक की कोई क्वाड्रेटिक फॉर्म है तो उनका इन्होंने ये बोला है कि रैंक यदि टू है सभी की, यदि रैंक टू है तो हमारा काम खाली है, इनसफिशिएंट होगा, क्योंकि रैंक के साथ साथ सिग्नेचर भी चाहिए होगा। क्यों? मान लो हमारी किसी मैट्रिक की रैंक टू है तो उसका दो आइगन वैल्यू होनी चाहिए, जैसे हमने वन और माइनस वन दो आइगन वैल्यू ले ली, और एक की रैंक टू है उसकी आइगन वैल्यू ले ली वन और वन, दोनों की रैंक टू है, लेकिन इसका सिग्नेचर क्या आएगा हमारा one number of positive minus number of negative zero, इसका number of positive two minus number of negative zero है तो ये टू आ जाएगा। तो यानी कि इन दोनों का सिग्नेचर तो इक्वल है ही नहीं, तो यानी कि हो सकता है ओवर सी तो हो जाए पर ओवर आर कभी भी नहीं होगा, तो ये भी ऑप्शन हमारा गलत है। तो इस तरीके से हमारे यदि इक्विवेलेंट या आइसोमॉर्फिक पूछा जाए किसी भी क्वेश्चन में तो सी में तो हम रैंक और खाली रैंक ही चेक करते हैं दोनों मैट्रिक्स की, और यदि ओवर आर पूछा जाएगा तो हम रैंक के साथ साथ सिग्नेचर भी चेक करेंगे। और यदि हमें कुछ भी गिवन ना हो ओवर आर या सी तो हम उसे सी कंसीडर करके चलेंगे, ये यूनिवर्सल है।